हाई माई नेम इस अमादली हमारे कोर्स एंड्रोइड एप्रिकेशन डिवेल्पंट के आज का टॉपिक लिस्ट व्यू है जिसके अंदर हम कस्टमाइज लिस्ट व्यू को बुनाना सीखेंगे तो हम डिरेक्ली चलते हैं अपने प्राइस्टंप बनाया था इसमें सिम्पल भीशा है उसी को देखते हैं कि तो क्या खरूकर लास्ट ने में हमारे पर कुछ इस तरह की एक लिस्ट थी और उसके बाद हमने उसके पर लिस्टनर्स भी अप्लाइ किये थे और कुछ इसके लिस्ट रिस्ट के लिए डेटा भी हंटर करके देखा था यहां पर थोड़ा से डेटा मैंने अपनी मर्जी से फ़ाद चेंज कर दिया है तो जो हम इसकी आउटपूट देखते हैं तो यहां पर हमारे पास इतने भी सोशल मीडिया के नाम है वो यहां पर आ रहा है यह लास्ट में एक दो दफा आ रहा है यह दो दफा लिखा हुआ है लेक्स लेट कर दो देखते हैं तो यहां पास एक दोफेगर आई तो यह आप देख सकते हैं कि यह सेंपल डेष्ट्वीव है जिसके पर हमने कस्टम अप्लाई किया था जो उसका लेड़ाउट का लेड़ाउट के ना हमने टेट्श भी डिफाइन किया था और टेट्श भ को थोड़ा एक send करेंगे और अपनी मर्जी का एक view बनाएंगे जिसके इंदर multiple information हो सकती है अभी हम करेंगे यहाँ पर यह जो facebook लिखा है इसके साथ facebook का icon भी show करेंगे और हो सकता है कि हम नीचे को यह उसकी चोटी मोटी detail भी लिखना चाहिए तो सबसे पहले हम एक list item इसी को copy कर लते हैं और यह copy कर लते हैं यहाँ पे एक नई list item बना लते हैं let's say इसका नाम बश्के पे custom list item और जो हमारी root node है root element उसको linear layout ही set कर लते है क्योंकि हम यहाँ पे बनाना चाहा रहे है facebook से पहले उसका icon आए और facebook उपर लिखा है let's say नीचे उसकी कुछ तोड़ी सी detail आजए तो हमें कुछ इस तरीके का layout बनाना पड़ेगा कि जो हमारी left side है वहाँ पे icon हो और right side के उपर एक layout लगा हो जो के दो text true को contain कर रहो एक ऊपर और एक पीचे तो first of all हमारा जो layout है वो होगा linear layout और उसकी orientation हम set कर दे है horizontal और representation अलभी defined है इसको हम horizontal set कर दे है और यहाँ पे लट से हम अपना image भी set कर दे है और इसको हम कर देते है match parent height को भी हम कर देते है match parent इसको हम कर देते है wrap content let's go यहाँ पे इसको हम close करते है इसको एक id देते है इसको let's say हम कर देते है ing item item की image image यहाँ पे हम चा रहे हैं के डो जो images जो दो text view हो रहे है वो उपर बीचे नजर आए इसको match parent करते है और इसको height को wrap content कर देते है last day हमें नजर आए तो यह text view का हम देते है यह name space सिरफ root element के लिए गुरूरी होती है इसको इसको यहाँ से निकाल देते है और यह हमारा text देते है let's say इसके लिए एक और text देते है उसका जो size है वो उसे काफी कम है बंदा रख देते है और इसके पर let's say जो कुछ text लिखा हुआ text हम टेंप पे लिए text लिख लोते है ताके हम उसको यह देख से कि वो लिखा हुआ कैसा लगर आएगा तो यहाँ पे नहीं देते है any detail let's say any detail इसका text है let's say यहां पे हम इसके लिख लख लख रहे social media अभी हम इसको जबाएगा थो व्यू कर लख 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 ही है हम ऐसा लगर आएगा जो कि अभी बहुत ज़्यादा इसके लिख लख लख है आएटम बने जा रही है कि यहां पे हमारे पास जो margin आ रहा वह काफी ज्यादा आ रहा है किस margin को हम जुमीद करके और उसके बाद हम इसको देखते है इसके बाद आप देखेंगे कि हमारे पास padding भी काफी जादा है padding को भी remove करके देखते हैं अभी हम इसके अदर add कर लेंगे padding ठीक है भी अब हम इसको further देखते है let's save padding हम जहाँ पर add कर लेते हैं 5dp की 5dp से ज्यादा अरफ में बड़ा 10dp add कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारे पास जो information है वो नज़र आएगी ठीक है जी अब हम इसके लिए जो है adapter लिखेंगे और adapter के बाद अपर हम इसको define करेंगे padding हम यहाँ पर define करेंगे क्योंकि वहाँ पर काफी close हो गया है जो image हो है वो border के काफी close हो गया है तो हमारी item define हो जाएगी उसके बाद अब हम आते हैं यहाँ पर हमारी main activity में अब main activity में यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारे पास काफी सारे social media के नाम आ रहे हैं और इन को अब हमने वहाँ पर शोकरवान है जरूरी नहीं है कि single information हो उसके मेरे image भी हो सकती है और इसके साथ detail भी अगर हमारे पास जरूरी भी complex information होती है उसको हम simple variable के अंदर नहीं रख सकते हैं उसके लिए हमें को structure बनाना पड़ेगा उस structure को हम common class के अंदर define करते हैं तो हम यहाँ पर class define करते हैं let's say हम उसका नाम बखते हैं social media social media element item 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 यहाँ पर हम इसके लिए team information पास करेंगे पहली information जो होगी वो इसका नाम होता है ठीक है जिए अवनी जो information होगी वो इसके इंदर detail हो सकती है और तीसरी information इसके अंदर image हो सकती है image को हम fill हाल जो है वो इसके अंदर existing drawable या netmap में जो images पढ़े होगे उससे define करेंगे तो इसलिए मैं यहां पे इसको fill हाल integer में ले रहा हूँ int image क्योंकि जो इसके drawable में इस image पढ़े होगे हमने इसको id प्रवाइड करना है तो वो id हमें integer में मिलेगा that's why मैंने image की जो data type रखी है वो मैंने interrupt की है यहां में हम इसके Satter zatter और और वो बना लेते हैं constructor यहांicamente इसको वे यहां के हम इसको constructor भी जाते हैं आप्मे मेरेत की आते है यहां के एक 5 आक आते है Or यह में इसको constructor भी गाए अब डेफिनिटली ये जो सारी information है name, detail और image इसको हमने map करवाना है अपनी custom list item पे image आएगा यहाँ पे, name आएगा यहाँ पे, detail आएगी यहाँ पे इसको अगर हमने define करना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा उसके लिए हमें custom adapter लिखना पड़ेगा जब तक हम custom adapter नहीं लिखेंगे हम कैसे बताएगे कि यह कौन सी information कहा पर जाएगी तो उसके लिए हम यहाँ पे एक और class बना रहते हैं जिसे हम कह देते हैं my adapter और इसको हम extend कर देते हैं जो हमने last time use किया था array adapter से और यहाँ पे हम इसको angle bracket में pass कर देते हैं यहाँ भी यह कुछ error दे रहा है क्योंकि इसके में कुछ functions जो है हमको implement करना हमारे लिए जरूरी है सबसे पहले इसका जब constructor है उसको define करना दो है constructor हमने last time पे देखा था कि काफी ज़्यादा थे उन में से किसी एक को construct करना था अब ही फिल्हाल हम list पे data provide कर रहे हैं तो यह वाला जो constructor है सबसे suitable है तो मैं इसको implement कर लेता हूँ इसके लावा इसका जो team function वैसे कि चार function होते है get wrong, get item, get id और get item id और get view कि जो get view है इसको हमने implement करना है इसमें हम define करेंगे कि कौन से view के पर कौन से information show करना है तो सबसे पहले तो यहां पर context आएगा context को हम context को get tell लेंगे इसके लावा हमारे पास यहां पर create कर लेते हैं हम इसके private variable context यहां पर हमें जो पीचे से context आएगा उसको get कर लेंगे जो source id basically यह one source id है यह basically जो list item के हमें एक्समल बनाई है यह उसकी id है प्राइवेट इल्ट layout id और उसके बाद पीसी चीज़ जो हमारे पास होगी प्राइवेट और जो हमारे पास class नहीं की वह उसकी बेसी के लिए है मैं चाहिए होगी list तो यहां पर हम उसकी list को define कर जाएगे और यहां पर net service को data पूंड जाता हूं और यहां पर आके हम यह सारी information assign कर दूंगे context को is equal to यह चुके नाम डोनों similar है तो जो class variable है को distinguish करने के लिए इसके साथ शुरू में list का keyword लगा देते है layout id के साथ हम with source और पीसी चीज़ हमारे पास data था तो उसकी जगह पर यहां पर क्या रहा है objects results तो यह तो information जो हमें user provide करे जाए at the time of creation of the object उसको हम देखेंगे और यहां पर आके हम अब इस information को present करेंगे सबसे पहले हम देखेंगे ही हमारे पास parameters के हैंगे सबसे पहले हमारे पास है position यानि कि कौन सी position के लिए हम यह काम कर रहे है उसके बाद हमारे पास है convert view convert view basically वह list item है इसको object इसने convert करके हमें देना है और parent यह वह वह view group basically view group से मुराद यहां पे हमारा जो view group का जो parent है वह list view है यहां पे इससे मुराद list view है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे check करेंगे if convert view not equal to null यह equal to sorry अज़र तो यह null है इसका मताब है हमें इसको initialize करना पड़ेगा उसके लिए हम layout inflator को use करेंगे get context get system service और यहां में हम दिखेंगे layout inflator service और यहां पे यह error लिए हमें इसको cast करना पड़ेगा क्योंकि इसको generic object हम इसको cast करेंगे अजर यह inflator यहां पे inflate हो जाता है तो हम यहां पे जाते हैं इस inflator sorry inflator का object अज़र create हो जाता है inflator का function कॉल करेंगे इसको resource id pass करेंगे resource id हम उपर get चुके layout id है और अगली चीज इसको parent pass करना है view group root और यहां पे हम जो return करेंगे और यहां पे हम जो वो करेंगे convert view convert view का नाम हम change भी कर सकते हैं यहां पे इसको यहां पे हमारे पास इसका object अगर तो पहले से create है तो available है और अगर नही create तो हम उसको यहां पे create भी करेंगे अब यहां पे आके हम क्या करेंगे इसके further जो हमने चीजे define की हैं उनको access करेंगे जैसे find view by id call करेंगे r.id dot अब इसके अंदर हमने 3 चीजे define की थी एक हमने define किया था image view और 2 हमने text view एक image item है और text view के लिए tv name है और tv detail है यहां पे हम आएंगे और यहां पे लिखेंगे tv name तो यह हमारे पास basically क्या है text view है इसी तरह हम tv detail में आ लेंगे और उसके बाद यहां पे हमारे पास है image item तो इसको हम कह देंगे image view अभी हमने क्या किया है कि जो हमारे पास custom list item के लिए अभी हम maximal बनाई है उसको यहां पे inflate कर दिया है यानि इसको एक java के object में convert कर दिया है और अब उसके फ़र्दर उसके जो child हमारे components है यहां पे create कर दिया है अब हम उनको access करके उनके correspondence data उनको बताएंगे कि उसमें क्या आएगा तो उसका correspondence data अगर हमने देखना हो तो हम क्या करेंगे simple get item function कॉल करेंगे जो मैंने को बताया था adapter का ही function आएप्जिशन दे नहीं है तो हमें उस position पर पड़ा हुआ object return कर देगा और अभी हम जो इसमें object add कर रहे हैं वो किस class का object है वो social media class item का object है तो यह इस तरह हमें object में जाएगा अब इस object की जितनी information है और वो in views के पर set करें tv name dot set text इसके में क्या पास करेंगे जो हमने अभी object पनाया है dot get name और इसी तरह हम detail पास करते हैं item से detail पास करेंगे तीसे number के हमारे पास है image dot set image resource और इसके में हम क्या पास कर देंगे वही item से जो हमें id मिलेगे तो यह सारी चीज़ें जो हम इसको पास कर देंगे तो यह एक view create कर देंगे और जितने इसके data होगा या जितनी इसके में हमने data रखा होगा उतनी रखा यह चलेगा और उतनी ही values इसके set करवा देगा context का object यहां के हमें बनाने की जोट नहीं है क्योंकि यहां पर get view पर जो function है उससे हमें context मिल जाएगा इसके जाएगा इसके यहां तक हम इसको देख चुके हैं अब हम basically इसको provide करेंगे data main activity में जाएगे और अब अगर आप देखें तो हम इसको यह वारा data provide नहीं करेंगे बलकि हम इसको अपना जो बनायावा adapter हो पास करेंगे इसको हम comment on भी कर सकते हैं पतम भी कर सकते हैं और इसको यहां पर जो हम adapter pass करेंगे वो अब हम जो खुद बनाया है my adapter के नाम पे वो पास करेंगे tiny cheese get application context हम as it is रहने नहींगे इसकी जगह पर list item हम पास करेंगे custom list item और object के लिए हम यहां पर देखेंगे कि हमने क्या data pass करेंगे let's say मैं यहां पर data लिख देता हूँ अब data की यहां पर हम क्या करते हैं पहले list कुदा लिखते हैं और इसको social media item इसके data इसके सवाज होगे realist यहां पर create हो गई अब यहां पर हम क्या करेंगे इसके पर objects डालेगे sorry कि यहां पर भी हम इसके change करना पड़ेगा basically adapter भी हमारा social media item का ठीक है अब data dot add इसके तर object टालेगे social media item का और social media item में सबसे पहले तो हम जे उसका क्या देना है name let's say behancer name detail यह फिल हाल मैं इसको bla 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 यह दे रहूँ यह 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 यहां तक हो गया उसके बाद हम इसको अब image दे रहूँ image फिल हाल मैंने इसकी directory में add नहीं ही है तो वह हम add कर लेते हैं यहां पर में मेरे पास images पढ़े हैं desktop पर यह यह पास यह इम्रे पास images पढ़े हैं और मैं इसको drag करके drawable नहीं अब यहां मेरे पास images भी पढ़े हैं ये यह हमारे पास detail प्याए रहे और तीस्ते चीज़ यह हमारे पास थी वोती, r.drival. r.drival.beance, तो इस तरीके से हमने एक value गी entry टैने, इसी तरीके से हमने एक value गी entry टैने, इसी तरीके से हमने यहां अपनी मर्जी से जितनी मर्जी values यहां पर add कर सकते हैं, let's say यहां पर मैं facebook add कर मैं चाता हूं, detail universe की change नहीं कहा रहा है, लेकिन यहां पर मैंने icon facebook पर use कर लिए, इसी तरीके से मैंने यहां पर विर्टरीश से तक्टन जाँ कर से जितनी विकेस Alex, विटतने तुटन विटताहु whatsapp यहां हमारा पास multiple values यहां पर आई हो बाकि हमारा कोड पॉर्मार सिमिलर है तो इस तो मैं सोज भी कह रहा है बैसी के लिए अब हमने क्या किया है कि हमारी जो data की array थी जो list थी उसके मेर हम पहले simple string पास कर रहे थे अब हम object पास कर रहे है social media item class के तो वो object runtime थे हमने यहां पर create किया है और इसमें add कर वा गया okay थोगा सा इस चीज का ध्यान रहते है कि special characters जो है वो allow नहीं करता है resources के अंदर android और इसके लावा अगर caps पर नाम लिखे हैं तो भी उनको भी allow नहीं करता है तो यहां पर google plus के अंदर यह नाम जो है इसके इसके अंदर special character है जो कि plus का है तो हम इसको allow नहीं करेगा underscore को allow कर देगा और nashies को भी allow कर देता है लेकिन special characters को यह allow नहीं करता है इसको अब चलाकर देखते हैं यह हमारे पास error है error हमारे पास इस नहीं कर रहा है item view को कह रहा है कि null pointer object है यहां पर हमने item view को initialize नहीं किया है तो वो क्योंकि हमने किया नहीं नहीं कर देखते हैं अब इसको चलाकर देखते हैं तो यह इस तरीके से हमारे पास जो हम इसको दोबारा राम करके देखते हैं तो हमारे पास कुछ इस तरीके की information शोग रहती है तो यह list दो करने अगर आप देखें तो यह हमारे पास एक custom सा एक information शोग करने का IQ बन गया है इसमें हम अपनी मर्जी से जिस मर्जी तरीके से layout को define करें और information को show करें similarity इन में यह है कि जो information की placement है वो similar रहेगी difference इन में यह है कि जो information इनकी उपर नजर आ रही है template पे वो different नजर आगी अब यहां पे अगर हम एक डू और information एड़ करने इसके अंदर जैसे main activity में जाके हम मजीर एजर को information एड़ करेंगे तो हमारा वो भी चलना है अगर मैंने इसी को copy करके दोबारा से paste करने और इसको अगर शुला भी तो मेरे पास बिल्कुल this view की तरह स्क्रॉल दिया था है क्लिक करने पर भी फिल्हाल error है क्योंकि हमने on item click लिक्स पर यहां पर view लिया था और view पर हमने assume किया था कि जो हमारे पास layout आएगा वो text view है जबके यहां पे आप text view नहीं रहा बल्के अप्या होगया linear layout हमारे पास root load है और उसके अंदर फर्दर हमारे पास further load है तो इसको आप figure out करने की कोशिश कीजिएगा कि अगर हमने इसके पर on click list से लगाना हो और information show करवानी ओलेट से facebook टोस्ट के पर लिखा हुआ है तो हम कैसे करवा सकते हैं comment section में इसका answer के नहीं कोशिश कीजिएगा अगर आपको नहीं इसकी समझ आएगी तो पूछ लिजएगा मैं आपको इसका answer कर दोगा thank you list view के लिए हमारा यहां तक इतना ही है इसके लावा अब हम थोड़ा सा उस तरफ जाएंगे के database से information कैसे retrieve करेंगे और cloud information तो यह जो information हमने add किया हम इस तरीके से information को add नहीं करेंगे तो cloud से information कैसे आएगी और उसको हम कैसे custom list view पे shorter आएगे इंशाला हम इसको आने में लेक्से मिलेगे